मुँह से मोटई है, लोढ़ा हुई है। मुकेश Sahani क्या कर लेंगे? उनके भड़कने से क्या हो जाएगा भाजपा को? कम पढ़ल लिखल आदमी बहुत अंतर्यामी होता है, वो अंतर्यामी है कि दो तीन साल पहले ही कर दिए थे और भाजपा के ठेकेदार वही बन गए हैं क्या? अभी बोचहां में चुनाव हो रहा है, उसमें पता चलेगा कि कहाँ जनता के सवालों पर खरा उतर रहे हैं, नहीं उतर रहे हैं। मुँह से बात खाली भांजने से वो असिस्टेंट रख के ट्वीट करने से थोड़े लोकतंत्र चलता है।
Bihar में बढ़ते अपराध को लेकर प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव ने आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और यूँ कहें तो Bihar सरकार पर हमला बोला है और कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को दिल्ली जाने की चिंता है और उस बात की इच्छा पर बात हो रही है, लेकिन Bihar पर बात नहीं हो रही है। नवल किशोर यादव हैं, भाजपा एमएलसी। सर, Bihar में लगातार बढ़ रहे हैं अपराध, अब जिसको लेकर प्रतिपक्ष के नेता ने सरकार पर सवाल खड़े किए।
Bihar में कोई अपराध बहुत नहीं बढ़ रहा है, छिटपुट घटनाएँ घट रही हैं। उसको प्रशासन ने सख्ती से पालन कराने के लिए और सख्ती से उसका ऑपरेशन करके लोगों को अरेस्ट करने के लिए, उसको मंजिल और मकाम तक पहुंचाने के लिए प्रशासन सख्त है। और इस तरह की जो घटनाएँ घटी हैं इधर दो तीन दिनों में, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन स्थिति नियंत्रण से बाहर नहीं है। स्थिति में कोई ऐसा नहीं है कि बहुत बढ़ गया हो, लेकिन उसको सरकार ठीक कर रही है।
तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर जब बात हो रही है तो नेता प्रतिपक्ष ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने जिक्र किया है कि हम तो दो तीन साल पहले ही बता चुके हैं कि भाजपा वाला अपना मुख्यमंत्री दे दे, नीतीश कुमार से Bihar नहीं संभल रहा है।
हाँ, नहीं नहीं, वो अंतर्यामी है ना। कम पढ़ल लिखल आदमी बहुत अंतर्यामी होता है, वो अंतर्यामी है कि दो तीन साल पहले ही कर दिए थे और भाजपा के ठेकेदार वही बन गए हैं क्या? भाजपा के वो पहले अपना देखें ना, वो भाजपा के फेरा में क्यों पड़े हुए हैं? हम लोगों का एनडीए जिस तरह से चल रहा था उसी तरह से चल रहा है और इसी तरह से चलता रहेगा। उनको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जनता के सवालों पर सदन में नहीं आते हैं, घर में डूब के रहते हैं और ट्वीट से बात करते हैं। हमें जनता के सवालों पर लड़ें। अभी चुनाव हो रहा है ना चौबीस सीटों का, उसमें पता चलेगा। अभी बोचहां में चुनाव हो रहा है, उसमें पता चलेगा कि कहाँ जनता के सवालों पर खरा उतर रहे हैं, नहीं उतर रहे हैं। मुँह से बात खाली भांजने से वो असिस्टेंट रख के ट्वीट करने से थोड़े लोकतंत्र चलता है।
बोचहां उपचुनाव हो रहा है, मुकेश सहनी डेरा जमाए हुए हैं, क्या लगता है कि भाजपा को मुकेश सहनी फैक्टर वहां परेशान कर पाएगी?
कुछ नहीं, सबके जमानतें जब्त होगी और भाजपा के उम्मीदवार बेबी कुमारी जीतेगी।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर उनका सॉफ्ट कॉर्नर है, लेकिन भाजपा पर वो काफ़ी एग्रेसिव है, धोखा दिया है, तमाम बातें वो कह रहे हैं।
उससे क्या फर्क पड़ता है? मुँह से मोटई है, लोढ़ा हुई है। मुकेश Sahani क्या कर लेंगे? उनके भड़कने से क्या हो जाएगा भाजपा को? भाजपा उनके ठिका जिम्मा लिए हुए है।
इसलिए उनके कहने और नहीं करने से और क्षेत्र में रहे पता चल जाएगा, जब जमानत जब्त होगा तो पता चल जाएगा। अपने चुनाव लड़ रहे थे तो जमानत जब्त करा के आ गए थे ना, यहाँ भी जमानत जब्त हो जाएगा।
जदयू की तरफ से ऑफर भी दिए जा रहे हैं उनको लेकर, क्या देख रहे हैं इसको? माधवानंद ने कहा है कि अब बतौर कार्यकर्ता अगर जदयू में शामिल होना चाहें तो स्वागत है।
अब आ, ये आधव मानंद माधव मानंद के हम बात पर करते हैं। जनता वो जनता दल यूनाइटेड के कोई रिकॉग्नाइज पर्सन कहे, आप लोकतंत्र में किसी को कहीं लाने ले जाने का अधिकार है, इसलिए हम कोई आधव माधव आनंद के बात पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देते हैं।
तो हमारे साथ नवल किशोर यादव थे, जिन्होंने प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव सहित मुकेश सहनी सभी लोगों की जमानत जब्त हो जाएगी, ये बातें कही हैं। 24 सीटों पर एमएलसी के चुनाव भी हैं और एक सीट पर उपचुनाव भी हो रहे हैं। ऐसे में परिणाम क्या निकलकर सामने आता है, देखने वाली बात।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।